तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart jobs में। तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी है ये वैकेंसी Gail की तरफ से आ रही है। Gail ये एक गाइस हमारा Ministry of Petroleum and Natural Gas के अंडर वर्क करता है डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर। यहाँ पर बहुत ही अच्छी गवर्नमेंट वैकेंसी आपकी निकाली गई है, काफ़ी अच्छी रिक्वायरमेंट है, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और गाइज यहाँ पर हमारे जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे और जो एलिजिबल नहीं है वीडियो को लाइक करके स्किप कर देंगे। साथ ही गाइज जो भी कैंडिडेट इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं, नोटिफिकेशन आप सभी को टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम की लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से जाकर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइज ये नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है, तो इसीलिए मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगी कि आप लोग वीडियो को यहाँ अच्छे से देख लीजिए और यहाँ फास्टली हम लोग सारी वैकेंसीज को डिस्कस करेंगे, जिससे कि आप लोग सारी वैकेंसीज को अच्छे से देख पाएँ। तो गाइज ये नोटिफिकेशन है Gail की तरफ से और यहाँ आप लोगों की जो वैकेंसी दी गई है देखिए काफ़ी पोस्ट के लिए निकाली गई है। सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं ये आप लोगों की टेबल फर्स्ट में सारी वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। ये आप लोगों का जो टेबल फर्स्ट है, इसमें जैसे आप लोग का चीफ मैनेजर की, senior engineer, senior engineer chemical, तो ये सारी वैकेंसी आप लोगों को बताई गई है कितनी वैकेंसी किसमें निकाली गई है। इस तरीके से आप लोग को ये सारी वैकेंसी आप लोग चेक कर लेंगे, लेकिन टोटल वैकेंसी आप लोगों की टू सेवेंटी सेवन है। अब गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पर ये सारी वैकेंसी डिस्कस करूंगी विद क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन के साथ में, इसलिए ताकि आपको साथ में क्वालिफिकेशन भी पता चलेगा। तो हम लोग लास्ट से थोड़ा डिस्कस करेंगे जिससे कि हमारे जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं लास्ट से यहाँ पर हम लोग करेंगे। तो आप लोग देखिए लास्ट वैकेंसी में जा पहुंच चुके हैं हम लोग। यहाँ आप लोग की जो वैकेंसी आ रही है ऑफिसर की है और गाइज यहाँ पर थ्री ईयर का आप लोग का bachelor degree B E B Tech होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ में। और अगर आप लोगों ने यहाँ पर डिप्लोमा किया है इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी से तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और गाइज यहाँ पर थ्री ईयर का आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और पे स्केल पचास हज़ार स्टार्टिंग दिया जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी है यहाँ पर सीनियर ऑफिसर एच आर की, graduate student B E B Tech student sixty percent के साथ में अप्लाई करेंगे। और साथ ही जो हमारे यहाँ पर ऐसे मतलब बैचलर डिग्री वाले हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं अगर आप लोगों ने गाइस यहाँ पर डिप्लोमा किया है पर्सनल मैनेजमेंट या फिर मैनेजमेंट इंडस्ट्रियल में सिक्सटी फाइव परसेंट आप लोगों की परसेंटेज होनी चाहिए फाइनल में, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ओनली वन ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो देखिए जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों को बोलती हूँ कि आप लोग जी ई टी मतलब जो ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग होते हैं, जो आपकी अप्रेंटिस होती है वो कंप्लीट कर लीजिए। तो गाइस देखिए ये वैकेंसी आप लोगों की निकाली गई है, परमानेंट बेस पे है, बहुत ही अच्छी रिक्रूटमेंट है। और यह हमारे डिप्लोमा भी अप्लाई कर सकते हैं, वन ईयर का एक्सपीरियंस आप लोगों का मांगा गया है। तो आप लोग अगर गाइज यहाँ अप्रेंटिस कर रखे होंगे तो वो तो अप्लाई कर पाएंगे, ये काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट है। नेक्स्ट वैकेंसी है, ये वैकेंसी है सीनियर ऑफिसर के लिए, साठ हज़ार स्टार्टिंग सैलरी पैकेज है, जिसमें हमारे सी ए वाले स्टूडेंट या फिर बी कॉम वाले स्टूडेंट सिक्सटी परसेंट के साथ में, ग्रेजुएट बी ए वाले, ग्रेजुएट बी ए बी एस सी या फिर ग्रेजुएट बी ए बी एस सी इस तरीके से ऑनर्स वगैरह से किया है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हम लोग मेनली टेक्निकल वालों की बात करें तो यहाँ पर जो आप लोगों के टेक्निकल स्टूडेंट हैं वो नीचे वाली वैकेंसी के लिए, यहाँ पर हमारे सभी में नॉन टेक्निकल स्टूडेंट और वन ईयर का एक्सपीरियंस रहेगा, मतलब जी ई टी कर रखे हैं आप लोग, अप्रेंटिस कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर बैचलर डिग्री वाले स्टूडेंट एलिजिबल हैं, वन ईयर का आप लोगों का अप्रेंटिस होना चाहिए। यहाँ अगर आप लोगों का जो सैलरी पैकेज है स्टार्टिंग साठ हज़ार दिया जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी जो आप लोगों की दी गई है, देखिए यहाँ पर जो नंबर टेन वाली जो वैकेंसी है सीनियर ऑफिसर की, इसमें bachelor degree B E B Tech वाले अप्लाई करेंगे, जिसमें ब्रांच है mechanical, electrical, instrumentation, I T, computer science, electronics, metallurgy और सिविल और tele communication. Minimum sixty five percent होना चाहिए और आप लोगों का अप्रेंटिस कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ आप लोगों की बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यहाँ फायर एंड सेफ्टी से रिलेवेंट आपकी ब्रांच होनी चाहिए तो अप्लाई करेंगे, प्लस आपका अप्रेंटिस कंप्लीट होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी है यहाँ पर बैचलर डिग्री वालों के लिए मेटलर्जी, मेटलर्जी मटेरियल पैंसठ परसेंट के साथ में आप लोगों ने इस ब्रांच से बी ई बीटेक की है और प्लस आप लोगों की अप्रेंटिस कंप्लीट है तो ही आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, अप्रेंटिस नहीं है तो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर सीनियर इंजीनियर की वैकेंसी बैचलर डिग्री से electronics, electronics communication, electronics telecommunication, electrical, electronics, electrical telecommunication minimum sixty five percent के साथ में और अप्रेंटिस आप लोगों का होगा तभी एलिजिबल है। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका सीनियर इंजीनियर, मतलब सीनियर इंजीनियर इंस्ट्रूमेंटेशन वालों का, और गाइज यहाँ बैचलर डिग्री एलिजिबल है, इंस्ट्रूमेंटेशन से रिलेवेंट इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल और electronics instrumentation, electrical instrumentation, electronics, electrical, electronics sixty five percent के साथ में, प्लस आप लोगों का वन ईयर एक्सपीरियंस मतलब जी ई टी अप्रेंटिस होनी चाहिए। यहाँ जो आप लोग की फाइव वैकेंसी है सीनियर इंजीनियर की है इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों के लिए, B E B Tech electrical branch से कर रखा है और वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, साठ हज़ार सैलरी पैकेज स्टार्टिंग में रहेगा। इसी तरीके से सीनियर इंजीनियर मैकेनिकल वालों के लिए मैकेनिकल से रिलेवेंट बी ई बीटेक कर रखा है, जैसे mechanical production, production industrial, manufacturing, mechanical automobile sixty five percent के साथ में वन ईयर का आपने अप्रेंटिस कर रखा है, आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, साठ हज़ार स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। नेक्स्ट वैकेंसी है सीनियर इंजीनियर केमिकल वालों के लिए bachelor degree B E B Tech chemical से कर रखा है, वन ईयर के साथ में एक्सपीरियंस के साथ में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आप लोग देखेंगे यहाँ पर जो आप लोगों की रिन्यूअल एनर्जी है, रिन्यूअल एनर्जी में ये वैकेंसी दी गई है। यहाँ bachelor degree mechanical instrumentation, instrumentation control, electrical instrumentation या फिर केमिकल अप्लाई कर सकते हैं, सिक्सटी फाइव परसेंट होना चाहिए और आप लोगों ने जी ई टी कंप्लीट होनी चाहिए। ये तो थी गाइज आप लोगों की जो हमारे ग्रेजुएट वाले हैं, फ्रेशर वालों की। लेकिन ये जो वैकेंसी है फर्स्ट वाली, इसमें ज़्यादा एक्सपीरियंस मांगा गया है तो आप लोगों की सैलरी भी ज़्यादा है, नब्बे हज़ार स्टार्टिंग सैलरी है और यहाँ पर बारह साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो गाइज इसलिए आप लोगों की यहाँ पर मैंने नीचे से स्टार्ट किया था। जो भी कैंडिडेट हमारे यहाँ पर एलिजिबल हैं वो ज़रूर अप्लाई करें, अप्रेंटिस कर चुके हैं तो उनके लिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटी थी। और अगर आप लोगों ने यहाँ फुल टाइम, देखिए यहाँ पर दिया गया फुल टाइम ये कोर्स कर रखा है तो ही आप लोग एलिजिबल हैं। और आप लोगों की जो भी वैकेंसी है आप लोग देख लीजिए आप लोग किस ब्रांच के लिए और किस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। B E B Tech B S C वाले स्टूडेंट अप्लाई करेंगे, प्लस diploma वाले स्टूडेंट लास्ट की दो वैकेंसीज या तीन वैकेंसीज में एलिजिबल हैं, तो अपना देख लीजिए किस वैकेंसीज में आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई किस तरीके से करना है और क्या लास्ट डेट है, चलिए मैं आप लोगों को यहाँ डिस्कस कर लेती हूँ। तो गाइस आप लोगों की जो लास्ट डेट है, स्टार्टिंग डेट चार जनवरी दो हज़ार तेईस से दो फरवरी लास्ट डेट आप लोगों की यहाँ पर रखी गई है। आप लोगों को रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, एस सी एस टी के लिए पाँच साल का, ओ बी सी के लिए तीन साल का, पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल का दिया जाएगा। और कट ऑफ डेट दो फरवरी दो हज़ार तेईस रखी गई है। इसके अकॉर्डिंग आप लोगों की एज लिमिट देखी जाएगी। और सा, सारे आप लोगों की यहाँ पर जो वैकेंसी दी गई है कोड के अनुसार देख लीजिए, जो ग्रेड दिया गया है ग्रेड फाइव वाली वैकेंसी के लिए नब्बे हज़ार स्टार्टिंग सैलरी है और ग्रेड टू वालों के लिए साठ हज़ार starting salary, grade one E one वालों के लिए पचास हज़ार स्टार्टिंग सैलरी है। काफ़ी सारे अलाउंस वगैरह भी दिए जाएंगे, जैसे पे अलाउंस हो गया, अदर बेनिफिट्स हो गए, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और सैलरी भी काफ़ी अच्छी है आप लोगों की, प्लस आपके बेनिफिट्स भी दिए जाते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ जो एप्लीकेशन फ़ीस है U R E W S O B C के लिए दो सौ रुपये फीस रखी गई है और S C S T P W D candidate के लिए कोई भी फीस नहीं है। तो आप लोग यहाँ पर आप लोगों के लिए फ्री का फॉर्म है, तो सभी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के लिए आप लोगों को जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है वहां से जाकर ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। और स्टार्टिंग आप लोग यहाँ से स्टार्टिंग डेट है ये, लास्ट डेट से पहले पहले आप लोग अप्लाई कर दें। अप्लाई किस तरीके से करना है देखिए यहाँ पर पूरा प्रोसेस बताया गया है और क्या क्या डॉक्यूमेंट रहेगा और किस साइज में, तो साइज आप लोगों को बताया गया है, ये सारे डॉक्यूमेंट आप लोगों को बताए गए हैं, डॉक्यूमेंट आप लोगों के पास होने चाहिए। प्लस आप लोगों को देखिए यहाँ पर बताया गया स्टेप वन में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, स्टेप टू में लॉगिन करना है, स्टेप थ्री में एडवर्टाइजमेंट आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग अप्लाई करेंगे, then आप लोग यहाँ पर पूरा सबमिट करेंगे। इस तरीके से ही आप लोगों को यहाँ पर आ, करीब आप लोगों को सिक्स सेवन स्टेप दिए गए हैं, पूरे आप लोग स्टेप अच्छे से पढ़िए। उसके बाद क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा ये सारी चीज़ आप लोग को यहाँ पर बताई गई हैं। तो गाइस आप लोगों का जो सिलेक्शन होगा ग्रुप डिस्कशन के आधार पर होगा, प्लस इंटरव्यू के आधार पर। अब यहाँ पर जो आप लोगों के सीनियर ऑफिसर की जो वैकेंसी है उसके लिए आप लोगों का जो फिजिकल टेस्ट, एक आप लोग का पैट मतलब पैट के नाम से इंटरव्यू जो होता है टेस्ट होता है, उसके मार्क्स प्लस आप लोग के इंटरव्यू और ग्रुप ग्रुप डिस्कशन के जो भी मार्क्स होंगे उनको मिला के मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, उसके आधार पर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। ओनली ऑन यहाँ पर हमारे इंडियन कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं, अदर यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। तो गाइस सारी चीज़ें मैं आप लोग को बता चुकी हूँ। कोई भी क्वेरी रहती है तो आप लोग यहाँ पर ईमेल I D दे रखी है, उस पर जाकर आप लोग क्वेरी यहाँ पर पूछ सकते हैं। अब चलिए मैं आपको ये भी बता देती हूँ किस लिंक से जाकर अप्लाई करेंगे। लिंक आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ, तो ये आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर अगर आप लोगों ने अभी तक कोई भी रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं किया है, न्यू यूज़र हैं, तो इस पर क्लिक कीजिए और आप लोग सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कीजिए।
रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद जब आप लोगों की ईमेल आईडी पासवर्ड मिल जाएगा तो इस पर आप लोगों को यूज़र नेम डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, ओ टी पी, और ओ टी पी उसी ईमेल आईडी पे जाएगा, उस ईमेल आईडी का ओ टी पी यहाँ पर डालना है, पासवर्ड डालना है और ये कैप्चा आपको डालना है। अगर आप लोगों ने नहीं किया है रजिस्ट्रेशन तो पहले रजिस्ट्रेशन कीजिए इस पर क्लिक करके। ये फॉर्म है आप लोगों का, पूरा फॉर्म फिल करना है। फिल करने के बाद सबमिट कर दीजिए। तो इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आप लोग पूरा फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही गाइस आप लोग इस वैकेंसी को जल्दी अप्लाई करें अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो, क्योंकि लास्ट डेट आप लोगों की बहुत ही जल्दी आ जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा।